अच्छा मुझे एक बात बताओ, 115 बीएसी क्या है ये? ये क्या है 115 बीएसी? कोई बताएगा 115 बीएसी? कमेंट में बताइए फटाफट, जो बच्चे लाइव में हैं बताइए 115 बीएसी, क्योंकि एग्जामिनर सिर्फ ये सेक्शन देगा, अगर आपको नहीं पता तो आप नहीं बता पाओगे। 115 बीएसी कहता है does not opt, does not opt का मतलब sir new regime, does not opt तो इसका मतलब आप ओल्ड में हो, और डज ऑप्ट या ऑप्ट टू बी तो इसका मतलब किसमें हो, न्यू में है। तो इस क्वेश्चन को हमें दो तरीके से करके दिखाना है, ओल्ड से भी और न्यू से भी। की ले लेना, ओल्ड से भी करके दिखाना है और न्यू से भी करके दिखाना है। चलिए हमारे पास तीन घर है और तीनों घर को बड़े अच्छे से करके दिखाते हैं, तीनों घर को करके दिखाते हैं। एक घर, दो घर, तीन घर। सिंपल एग्जाम में ऐसे लाइन खींचोगे और एग्जाम में पेजों का कोई कंजूसी नहीं करना आपने, क्योंकि रजिस्टर पे तो आप कर ले तो एग्जाम में पूरा आराम से करना है। एच वन मैंने क्वेश्चन हालाँकि पढ़ा नहीं है अभी, लेकिन फिर पढ़ लेते हैं। R has occupied three house his residential purpose, पिछले वाला ही केस आ गया, बस यहाँ पे तीनों घर क्या हो गए, सेल्फ ऑक्यूपाइड हो गए, किस पर्पस के लिए, रेजिडेंशियल के लिए। विच एज फॉलो पर्टिकुलर, जो कि आपको इस तरीके से गिवन है। तो ये हमारा ओल्ड और ये हमारा है न्यू, न्यू रिज्यूम के हिसाब से। अब देखते हैं इसमें, यहाँ पे म्युनिसिपल वैल्यूएशन यानी एमवी, फेयर रेंट भी दे रखा है आपको, स्टैंडर्ड रेंट भी दे रखा है अंडर रेंट कंट्रोलिंग एक्ट। इसके बाद म्युनिसिपल टैक्स दे रखा है आपको, फायर इंश्योरेंस, क्या फायर इंश्योरेंस का कोई काम है? जी नहीं है। इसके बाद इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग कैपिटल दे रखा है, यानी आपने लोन जो लिया है और सारा का सारा सेल्फ ऑक्यूपाइड भी मानना है। Income of R other sources, R ना कहीं और से भी पैसे कमाता है, दैट इज हमारा दो लाख चालीस हजार, पांच लाख चालीस हजार। Determine the taxable income for the assessment year 24-25।
टैक्सेबल इनकम डिटरमाइन करना है असेसमेंट ईयर 24-25 का। अजम्पशन that contribute एक लाख बीस हजार toward the public provident fund R, और इसने ये कंट्रीब्यूशन किया है पब्लिक प्रोविडेंट फंड पीएफ में, जिसका एक डिडक्शन मिलता है। बस मैं बता देता हूं अभी 80C के अंदर डिडक्शन मिलता है, हम आगे देखेंगे। निकालना क्या है यहाँ पे, कैलकुलेट क्या करना है, कैलकुलेट करना है, यहाँ क्वेश्चन में कहीं भी नहीं बताया तो हम टैक्सेबल इनकम निकाल देंगे, कुछ भी नहीं बताया तो हम क्या निकाल देंगे, टैक्सेबल इनकम निकाल देंगे। तो सबसे पहले हम ए पार्ट को कर रहे हैं, A part particular, A part में MV FR SR, MV है 230, यानी ए पार्ट किससे करेंगे हम, ओल्ड टैक्स रिजीम से, 230, 170, 170 के बाद 210, इसके बाद 290, इसके बाद 2 लाख, इसके बाद 2,20,000। स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है 242 और दे रखा है 230 और गिवन है 210। इसके बाद यहाँ पे आ गया हमारा, इन तीनों को कंपेयर करेंगे तो क्या निकल के आएगा, एक्सपेक्टेड रेंट ई आर। तो इन दोनों में से हायर लोअर क्या आ गया 240, हायर लोअर क्या आ गया 2 लाख, हायर लोअर क्या आ गया 210। अब यही क्या बन जाएगा यहाँ पे जीएवी, क्योंकि यहाँ पे हमारा ए ट्रिपल आर जो जो कंपेयर करते थे वो तो है ही नहीं। ए ट्रिपल आर जो होता था actual rent receive and receivable वो तो खाली है, तो जीएवी निकल के आया सर 242, 2 लाख दो दस माइनस म्युनिसिपल टैक्स। अब म्युनिसिपल टैक्स की बात करें हम तो 15% कहता है ये, तो 15% हमेशा याद रखिएगा ये हमेशा होगा म्युनिसिपल वैल्यू का। तो 15% निकालते हैं हम, दो तीस का 15%, इसके बाद दो लाख का पंद्रह परसेंट, दो दस का पंद्रह परसेंट, ये आ गया। इसमें से माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, एनएवी। तो ये क्या है, 242 का 15%, 242 का ये छत्तीस तीन सौ आया, कितना है मेरा अभी गलत आ रहा है, पहले क्या है 242, ये छत्तीस तीन सौ आ रहा है।
दो लाख तीस हज़ार दो लाख तीस हज़ार म्यूनसिपल वैल्यू का है।
हाँ अच्छा अच्छा, ये तो ठीक है, मैं थर्टी परसेंट क्यों निकाल रहा हूँ। दो बयालीस माइनस चौंतीस पाँच सौ, बीस, दो लाख माइनस तीस हज़ार। एक बात और पता चलेगी आपको यहाँ पे सर, क्या पता चलने वाली अभी देखते जाओ बस। माइनस ट्वेंटी फोर ए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आया था। क्या मैंने इसी पे निकाल दिया क्या पंद्रह परसेंट? एक सत्तर पे निकलेगा ना, पच्चीस पाँच सौ और दो दस पे इकतीस पाँच सौ। अब माइनस करिए एक बार, एक चौहत्तर पाँच सौ, दो दस माइनस इकतीस पाँच सौ, क्यों दस है, दो दस का ten percent one eighty nine. अब माइनस ट्वेंटी फोर ए ये आ जाएगा हमारा six two two five zero, one seventy four five double zero का थर्टी परसेंट, ये आ जाएगा बावन तीन सौ पचास, वन एटी नाइन का thirty percent, fifty six seven double zero. अब माइनस क्या करोगे, ट्वेंटी फोर बी, कितना इंटरेस्ट है पहले केस में बताओ, कितने माइनस करें, दो चालीस पहले केस में है, दो चालीस, दूसरे में तो चलो नील है, पहले में दो चालीस है, बताओ क्या किया जाए, दो चालीस माइनस होगा या दो लाख माइनस होगा? अभी ओल्ड रिज्म से कर रहे हैं हम इसको।
बच्चे कह रहे हैं कुछ डिडक्ट नहीं होगा। इकतीस पाँच सौ आएगा हाउस थ्री का, इकतीस पाँच सौ कैसे बता रहे हैं ये? ये दस परसेंट है, पंद्रह नहीं है, दस है, वो मेरे से भी मिस्टेक हो गया था एक बार। बताओ इंटरेस्ट क्या डिडक्शन करेंगे पहले घर का? Interest on borrowing construction of house, तो आंसर is sir क्योंकि एनएवी जीरो है क्या? नहीं है, तो पूरा माइनस करेंगे। तीसरे घर का कितना? दो लाख पचास हजार। अब निकाल लो, ये आ गया माइनस में। सर माइनस में भी आ सकता है? हाँ आ सकता है माइनस में, यानी ये लॉस हो गया, इनकम फ्रॉम house property नहीं हुआ, लॉस फ्रॉम house property हुआ। ये आ गया one double two one five zero, ये आ गया माइनस एक लाख सत्रह हजार सात सौ। पहले यहाँ तक देखो कहानी, यहाँ तक क्लियर है आपको? ये जो नीचे दो लाइन लिखी है ना, इस लाइन को मैं एक्सप्लेन करूँगा क्योंकि अभी तक हमने सीखा ही नहीं है इसको। चलिए, क्योंकि ओल्ड टैक्स रिजीम में दो लाख है होगा। अब बच्चे फिर से वो दो लाख वाली बात मुझे लग रहा था कि बहुत सारे बच्चे, लेकिन ओल्ड टैक्स रिजीम में दो लाख की लिमिट जो दे रखी है वो दे रखी है सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस के अंदर। अगर let out है तो वहाँ पे नो लिमिट है, कोई लिमिट ही नहीं है। चलिए मैं दिखा भी दूँ, याद है आपको या भूल गए? आइए दिखाता हूँ। यही कह, कह रहे हो आप? सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में आपका मैक्सिमम डिडक्शन कितना है? थर्टी थाउजेंड, और यहाँ पे मैक्सिमम डिडक्शन क्या है आपका? टू लाख। लेकिन अगर let out, let out का मतलब जब आपका NAV, NAV equal to not zero हो, जब एनएवी जीरो ना हो तो आप फुल अमाउंट डिडक्ट कर सकते हो, इसका मतलब ये, ठीक है। चलिए आ जाइए अब। अब यहाँ पे तीनों को एक बार सेल्फ ऑक्यूपाइड मानो, ये भी एक इंटरेस्टिंग है सर, उसको भी कैलकुलेट करना पड़ेगा तीनों को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान के। सर ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें इंटरेस्ट है। पहले सर ऐसा करते नहीं थे, पहले इंटरेस्ट था नहीं तो मुझे पता था कि जो इनकम फ्रॉम house property आएगा वो जीरो आएगा। जैसे कि पिछले वाले क्वेश्चन में मुझे पता था कि इनकम फ्रॉम H one H two का जीरो आना है अगर हम सेल्फ ऑक्यूपाइड मानते हैं तो, लेकिन यहाँ पे इंटरेस्ट की वजह से जीरो की जगह माइनस में भी आ सकता है। तो H one H two H three, तो आपका यहाँ पे एन ए वी क्या आएगा? एन ए वी तो जीरो आएगा, लेकिन माइनस ट्वेंटी फोर बी तो कर ही सकते हो, माइनस ट्वेंटी फोर बी तो कर सकते हो। तो कितना है यहाँ पे? दो चालीस, लेकिन मैक्सिमम लिमिट दो लाख, यहाँ पे तो है ही नहीं। यहाँ पे कितना है? दो पचास, मैक्सिमम लिमिट बताइए, अब सोचिए मैक्सिमम लिमिट। तो लॉ पहले कहता था कि तुम ले सकते हो, अगर पुरानी लॉ की बात करें तो वो यहाँ पे दो लाख लेने देता, लेकिन इसमें थोड़ा सा बदलाव अमेंडमेंट आया और बोला टोटल, टोटल अमाउंट आप दो लाख से ज्यादा जा ही नहीं सकते, यानी अब यहाँ पे आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। सभी घर के अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है, सभी घर को टोटल कर लो, उन सभी को मिला के दो लाख हो सकता है। सपोज करो यहाँ पे होता हमारा एक चालीस, तो मैं यहाँ साठ और ले लेता, यानी टोटल मिला के कितना हो सकता है? सिर्फ दो लाख हो सकता है। तो मैंने ढाई में से दो तो यहीं कंज्यूम कर लिया, बाकी तो है नहीं। तो टोटल लिमिट कितनी है सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में? दो लाख। एक घर का, दो घर का, तीन घर का, सभी घर का मिला के दो लाख है। अगर एक घर का दो लाख है, दूसरे घर का डेढ़ लाख है, तीसरे घर का तीन लाख है, तो भैया तब भी टोटल मिला के कितना मिलना है? दो लाख। अब आपकी मर्जी है, यहाँ दो लाख माइनस कर लो या यहाँ दो लाख माइनस कर लो, टोटली डिपेंड ऑन यू। या ऐसे भी कर सकते हो, एक लाख यहाँ कर लो, एक लाख यहाँ कर लो, ये आपकी इच्छा है पूरी, ठीक है। तो यहाँ पे जो आएगा हमारा I H P, ये आएगा दो लाख माइनस का जीरो जीरो। अब यहां बनाना पड़ेगा हमें क्या? कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन सिचुएशन वन। अब एक चीज नोटिस करना पिछले सवाल में, आप देखो सबसे लोएस्ट हमारा इनकम कहां था, ये, तो इसको हमने माना था let out, और बाकी सबको क्या मान लिया? तो यहां दो फंडे आप रखोगे तो बिल्कुल क्लियर रहेगा। या तो सबसे कम इनकम को आप मान लो let out, या सबसे ज्यादा जिसकी इनकम आ रहा है उसको मान लो सेल्फ ऑक्यूपाइड, ठीक है।